तो चलिए गाइस जो तो हम लोग क्या है question number 23 से देखने वाले इस वीडियो में कितने से question number 23 से देखनेंगे ठीक है नेक्स वीडियो में मैंने question 19 करा दिया 20 करा दिया 21 करा दिया उसके बाद कीछी वीडियो भी 28 29 30 31 32 33 तक करा दिया ठीक है तो जो बचा है बीच में उसको मैं करा दो क्योंकि वीडियो बड़ी हुआती इसलिए छोड़के दो से तिन करा पाता है तो चलिए यह भी टू माक्स का लिए क्या है question number 22 हो गया है तो 23 से देखे 22 question हमारा हो गया तो पिछली वीडियो में तो चलिए 23 क्या है दी फीगर तो अपीस आप प्योर सेमिकंडॉक्टर एस इन सीरीज बिथ बैरियेबल रजिस्टेंस आर एंड शोर्ट साप कांस्टेंट बोल्टेज भी मतलब बोला कि एक जो है इसमें एक सेमिकंडॉक्टर लगा रखा है जिसको बोला यह सीरीज में लगा के रखा है उसके बाद यहां पे क्या मीटर एक लगा दिया है और यह हो वी वोल्टेज है प्वस्चान है कि आ मीटर रेड़ी को कांस्तेंट करना था और हमें क्या करना है आर की बैल्य को घटाना रहा इत वीज रजिस्टेंस को क्या दिया है दी फीगर सो पीस आप योड़ से अगर आपको इनक्रीज अगर करते हैं ठीक है तो हमारा क्या होगा टंप्रेचर जो होता है आता है ठीक है थीजिए चाहीं तुखने अन्क्रीश कर जाएगा टम्प्रेचर इंक्रीज कर जाएगा अगर R को इंक्रीज करेंगे टम्प्रेचर इंक्रीज जाएगा जब टम्प्रेचर इंक्रीज कर जाएगा किसका सेमिकंडक्टर के यह टम्प्रेचर किसका E-S का इंक्रीज कर जाएगा जब E-S का इंक्रीज कर जाएगा तो ठीक है इसका मतलब इसका डिक्रीज कर जाएगा कि अ गाई समुझिएगा अगर क्या करेंगे रजिस्टेंस करेंगे यहां से तो हीटिंग होगी जब ही टींग होगी तो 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 मतलब रजी सव हैं क्या होता है एक जो तो करेंगे तो करेंट क्या करेंगा है तो यही हमाई इसका मतलब क्योंब जानते हैं पर चुक यह हूं की कंड्यक्टर में में फोता है उसमें कि अगर मेट तंपरेशन पढ़ा लेते हैं उसकी सोए सब्सकिर कर जाते हैं और सेमी कंडेंटर में डिफरेंस ठीक है तो इसका मतलब है इस रजिस्टेंस की थ्रीज में क्या किया जा रहा है तो इस तरीके से हैं अगला है क्वेश्चन देखें इसी का हमारा और क्वेश्चन किसी का आप ओंटि तरी का आर रही आप लोग घ्राह से देखें और क्या नहीं किया है यादा दिया जिवाओ पॉटेंस्यल वैरियर बिदों पार आप डिपलीशन लेयर पारहन अन्ज बैस डाइव इस सोनिं फीगर एक एक अब क्या बता दिया कि बाइसिंग नहीं कि है जि तो ज़्यां थोड़ा कम आर इसी कि प्राते हैं तो देखिए इसका आप क्या है पहला फिगर यह ऐसे यह दिखाया है विएक्स पोटेंशियल ऐसे यह एक्स इसको बोला एक फोड़ा सा एसे ले जाके ऐसे कर दिया ठीक है दूसरा वाला फिगर है वीकर और इसमें दिखा यह X हो गया, इस तरीके से, इसमें भी VX है, पोटेंशियल वैरियर है, थोड़ी इसकी हाइड जा रहा है, इस यह ध्यां से देखिए, फिर यह B वादा हो गया, तीसरा है C है, उसमें क्या होता है, थोड़ा ऐसे जाके, ऐसे हो गया, यह उससे भी कम है, क्या है उससे, यह प इस तरीके से, अब देखियें, इसको वोग समझें, यह unbias, बायस नहीं है, इसका मतलब बादशियल बैरियर के बारे बता गया, इसकी पोटेंशियल बैरियर यह है, अब यह अगर बोल्टेज बढ़ाने के बाद X में चेंजिब होगा, इसका मतलब यह क्या है, इसको बो कि गई है रिवर्स बाइसिंग की गई है और इसमें देखना है कि पोटेंशियल जादा नहीं इतनी पर इख हमारा क्या होगा इधर लिदियरली बढ़ने लगा इसका मतलब यह फारवर्ड बाइसिंग में किया गया होगा फारवर्ड बाइस है इसमें बहुत माइनवर्ड में क्या बोल्टेज में ही करणे लगता और क्या करना था लिएंटिफाइब आप ऐस लिए इसमें तो वाईसिंग हमारा इन गंवर्ड प्रीजट लाइन आप आप्टर वाईजिंग दायोट इन डिफरेंट वे सिद्वेश्टि होगे इसमें तो यहां बताना है अगर बात करते हैं इसमें क्या होता है इसमें करती यहां करती है बस इतने ही तब फिगर बना के इन्रों को बताना था तो चलिए क्वेश्चन नमबर अब 24 ले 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 यह आठा क्वेश्चित 24 का क्वेश्चन देखे धांसे क्वेश्चन वागत को सुनाते हैं तब उसके बाद एक क्वेश्चन है अन्यरो स्लिट इस इल्यूमिनेटेड बाइप यह बीम आप मोनो क्रॉमेंटिक लैड़ लेंध लेंध ल सेंट्र मैक्सिमुम इन रजेल्टीं डिफरेक्शन पैटेज मीजर वेंधिने इस स्लीट इस इल्यूमिनेटेड बाइडी लाइट आप दी लेंदा इंगूलर विद दीग्रीज वाइठीड ठीक है क्या दिया सबसे पहले फिट से कैल्कूलेट दी वैल्वा बैब्लेट मतलब हम लोग जानते हैं कि single slit क्या देए a narrow slit illuminated by a parallel beam वे नैरो slit होते हैं जासे हम जानते हैं इसमें से light pass करते हैं इस तरीन होता है इसका image चाहे यहां बना लो ऐसे करके यहां बना लो यहां पे तो मैजर क्याता है तो मैजर क्याता है तो हम लोग क्याते हैं कितना होता है 2 theta equally at b 2 सब्सक्रान बना थे तो यहां भी बढ़ा देते हैं तो क्यतनास एक पड़ी क्याया है जाता है तो देखे 30% करने का मतलब यह हुआ कि 70% रह गया तो 70% निकालेंगे तो 0.7 हो जाएगा ठीक है तो इसका मतलब कितना कि 0.7 यह हो गया जो 30% decrease करें बतब 70% रह गया अब हम लोग को करना क्या है इसमें तो यह हो जाएगा तू लेमडा अपान यहां से देखे 70% कर देंगे 70% कर देंगे और पहले की जो वैलू है वह जो भी है उससे मुल्किप्लाइब कर देंगे तो हमारा न्यू वाला पता चाह जाएगा क्योंकि इसको इल्मिनेट करेंगे तो इतना सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने के बाद तो आयगा कितना गाइस तो आजाएगा हमारा यह बैलू आजा कितना बैलीस सो आगया मतलब करता है नेक्स इल्मिनेट तो यह वैल हो गए तो इसको थोड़ा ही करते हैं तब क्वेश्चन अगला लेते हैं तो हमारा क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नंबर है तो चलिए पढ़ते हैं आप लोग देख लिए क्या है क्या दिया है तूल लाज थीन मेटल प्लेट आर पैलेट टू प्लेट टू इस अज़े पहले क्या दिया है दो प्लेट है अज़े आप लोग दास लावाला प्लेट पढ़ें बस वही समझेगे यह प्लेट है इसके तब इसका उन्दर अरी अधर बाहर अरी और यह एक प्लेट है यह है दूसरी प्लेट भी है क्या बलाग तू लाज थीन मेटल प्लेट आर पैलेल टू पैलेल एंड प्लोस्ट व सिग्मा की हो जाई कितनी माइनस हम लगा दे रहें 17.710 की पावर माइनस बाइस दिया ठीक है और इधर भी कितना होगा सिग्मा इसका मतलब एक प्लेट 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 इंटेंस्टी हमें क्या बताने है इन आउटर रीजेंट आप फस्प्लेट आउटर रीजेंट पे हम लोग जानते हैं कि दो प्लेट के बीच में ही क्या करते हम लोग का बैल या क्वेश्चन शाल हो पाता है और इसका मतलब क्या होता हम लोग फामला होता है सब्सक्राइब तो पहले में सब्सक्राइब लेंगे तो इसलिए पहले वाले कितना हो जाएगा डारेक्टिक अब सेकंड में बिट्विन दी प्लेट में लेना तो यहीं फार्मुला बिट्विन दी प्लेट वाला गया यह सिग्मा अपन अपसाइलन नाट हो गया तो सिग्मा की वैलू यहां दे रखें पोई एक लेंगे 17.6 माइनस 22 और हम लोग ख्यानते हैं एपसाइलन की वैल्य एक वैल्य कार्श कितना गया ऐस ऑगर आपको नहीं याद़ा सब्सक्राइब नहीं था है और तो और एसको अब तो हमारा आजाएगा 17.5 x 10 की पावर यहां देखे कटेगा तो यहां पर जाएगा तो यहां पर जाएगा तो इसको डिवाइट करेंगे इसको इससे काट दे तो यहां पर गया यहां पर 885 x 10 पावर यह पो गया हमारा इतना तो जो इससे वाइट को जाएगा तो चलिए तो यह हमारा क्वेशन नमबर कौन सा हो गया तो 25 देखे और चलिए तो नेक्स क्वेश्चन में टू इस्टेट अब आगे है हमारा 25 देखे तो मैंने कोशिस कराया है कि जो है आप लोग अच्छे से सबी क्वेश्चन को कर सके देखिए इसी तरीके से क्वेश्चन पेपर में आएगा तो गाइस चलिए हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दिए जिसका नाम उपर देखिए बोड के मैंने लिख दिया है इस्टडी 24 बाइबी के उसके बाद आप बेल आइकन को जब प्रेस कर देंगे तो हमारे जो है प्लेलिस्ट में जाएंगे तो सभी वीडियो जाके प्लेलिस्ट में जाके देखेंगे सभी वीडियो मिल जाएंगे तर लिए थैंक यू